Alarms in dialysis machine and troubleshooting, ये हमारा टॉपिक है। इस टॉपिक में हम देखेंगे कि HD machine में कौन कौन से अलार्म आते हैं। जनरली HD machine में तीन तरह के अलार्म होते हैं, ब्लड अलार्म, डायलिसेट अलार्म और अदर्स अलार्म। ब्लड अलार्म में हमारा आता है arterial pressure, venous pressure, transmembrane pressure, blood leak and air detector. Dialysate side से हमारा अलार्म होता है कंडक्टिविटी और टेम्परेचर। अदर्स अलार्म में हमारा वाटर फ्लो हो सकता है, हेपेरिन हो सकता है, पावर फ्लेवर हो सकता है। ये क्वेश्चंस हैं। इसमें हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है वो RRB में, रेलवे में आ चुका है वो। चलिए बात करते हैं लो आर्टेरियल प्रेशर की। ये हमारा माइनस में होता है, ये हमारा नेगेटिव प्रेशर होता है, ये प्री पंप प्रेशर होता है। ये इसकी जो नॉर्मल रेंज होती है वो -30 to -150 mmHg होती है। इसका जो मैक्सिमम रेंज होती है वो -250 mmHg होती है। इसका कॉज और मैनेजमेंट, कॉज में लाइन कहीं पे हमारी किंक हो सकती है या वैस्कुलर एक्सेस हमारा किंक हो सकता है या लाइन कहीं से क्लैंप हो सकती है। तो मैनेजमेंट में यही है, किंक को रिमूव कर देंगे, क्लैंप को हटा देंगे। हमारा जो एक्सेस है उसकी पोजीशन ही गलत अगर है तो उसकी पोजीशन को सही कर देंगे। लाइन क्लॉट है तो लाइन को डी क्लॉट कर देंगे। अगर IJV है तो हम दोनों ल्यूमेन को एस्पिरेट कर लेंगे, ये इंश्योर करने के लिए कि इसमें वाकई क्लॉट है कि नहीं है। और अगर क्लॉट नहीं है तो लाइन को थोड़ा रोटेट कर सकते हैं IJV को, उसकी पोजीशन को करेक्ट करने के लिए। हाइपोवोलेमिया हो सकता है और हाई ब्लड फ्लो, ये भी एक कॉज होता है। पता चला पेशेंट हाइपोवोलेमिक है और हाई ब्लड फ्लो रखा हुआ है, फिर भी लो आर्टेरियल पेशेंट आएगा। उसके लिए क्या करेंगे कि हम UF को स्टॉप कर देंगे और ब्लड फ्लो को कम कर देंगे। हाई वेनस प्रेशर, ये हमारा पॉजिटिव प्रेशर होता है, पॉजिटिव प्रेशर होता है। इसकी नॉर्मल रेंज 100 to 150 mmHg होती है। इसकी मैक्सिमम रेंज 300 mmHg होती है। ये पोस्ट पंप प्रेशर होता है। ये कॉज में इसका वही है, लाइन कहीं से किंक हो सकती है या कहीं से क्लैंप हो सकता है, तो किंक को रिमूव कर देंगे, क्लैंप को ओपन कर देंगे। लाइन कहीं से क्लॉट हो सकती है तो एक्सेस को हम डिक्लॉट कर देंगे। पोजीशन हमारा मेल पोजीशन हो सकती है, पोजीशन को करेक्ट कर देंगे। वैस्कुलर एक्सेस हमारा अकुल्टेड हो सकता है, इसके लिए क्या करेंगे कि ब्लड पंप को हम पॉज करेंगे और आईजेवी के जो हमारा दोनों ल्यूमेन है उसको हम सक करके देख लेंगे कहीं क्लॉट तो नहीं है। फिर है ऑब्स्ट्रक्शन फ्रॉम पेशेंट साइड। इसमें पेशेंट की पोजीशन को करेक्ट कर देंगे। कभी कभी क्या होता है कि पेशेंट जिस तरफ हमने एक्सेस लिया हुआ उस तरफ वो दबा के सो गया, या उसने जिस तरफ आईजेवी पड़ा हुआ है उस तरफ गर्दन ही मोड़ लिया हुआ है। लो वेनस प्रेशर, इसकी लिमिट 0 होती है। कॉज में low blood pump speed, blood की इस पंप स्पीड ही हमने कम रखी हुई होती है, तो उसके लिए क्या करेंगे कि हम ब्लड पंप की स्पीड को बढ़ा देंगे। वेनस लाइन या आर्टेरियल लाइन डिस्कनेक्ट हो सकती है, यानी वो पेशेंट से कनेक्ट ही नहीं थी, उस वजह से भी आ सकता है ये, तो उसके लिए हम लाइन को चेक कर लेंगे। वैस्कुलर एक्सेस में सक्शन हो सकता है, पता चला सक्शन अगर आ रहा है तो हम देख लेंगे कि अगर पोजीशन हमारा जो वो है एवीएफ हमारा है उसकी पोजीशन ठीक है कि नहीं ठीक है, कैथेटर की पोजीशन ठीक है कि नहीं ठीक है, उसको हम करेक्ट कर लें। ट्रांस मेम्ब्रेन प्रेशर, इसको शॉर्ट में बोलते हैं TMP। Dialyser में हमारे दो कंपार्टमेंट होते हैं, एक ब्लड का कंपार्टमेंट होता है और दूसरा डायलिसेट का कंपार्टमेंट होता है। दोनों के बीच का जो प्रेशर डिफरेंस होता है, दोनों के बीच का जो प्रेशर का अंतर होता है, उसको हम बोलते हैं TMP। इसके कॉज क्या है TMP alarm आने का, कि लाइन कहीं से क्लैंप हो सकती है, कहीं से किंक हो सकती है, डायलिसेट लाइन कहीं से किंक हो सकती है, लाइन में कहीं क्लॉट हो सकता है, मेजरमेंट एरर भी हो सकता है, मेम्ब्रेन कहीं से रप्चर्ड हो सकती है, और या तो डायलिसेट में हमारा डायलिसेट फिल्टर उसमें कहीं क्लॉग्ड हो सकता है। वैस्कुलर एक्सेस ही हमने सही नहीं लिया है, हाई UFR, हमने अल्ट्राफिल्ट्रेशन रेट बहुत ज़्यादा हाई रखा हुआ है, फिर भी हमारा TMP आएगा। अक्सर क्या होता है कि डायलिसर, जो हमारा डायलिसर होता है उसकी मेम्ब्रेन पर प्रोटीन डिपोजिशन हो जाता है, उसकी वजह से भी हमारा TMP alarm आता है। मैनेजमेंट, लाइन अगर किंक है तो उस किंक को हटा देंगे, कहीं क्लैंप है तो क्लैंप को हटा देंगे। ये हम इंश्योर कर लेंगे कि हमारा डायलाइजर में हमारा शंट कवर सही से लगा है कि नहीं लगा है। अगर TMP बहुत हाई आ रहा है और हमारा वेनस प्रेशर नॉर्मल है, तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा डायलाइजर में कहीं ना कहीं हल्की फुल्की क्लॉटिंग है, तो हम उसको क्या करेंगे, डायलाइजर को फ्लश कर देंगे तो वो अलार्म चला जाएगा।
ट्रांसड्यूसर प्रोटेक्टर को देख लेंगे कि वो गीला तो नहीं है। जब वो वेट होता है तो आमतौर से मेजरमेंट एरर आता ही है और वो low TMP बताता रहता है। अगर TMP बहुत लो आ रहा है तो हम ब्लड पंप की स्पीड को इंक्रीज कर देंगे या UF rate को भी बढ़ा सकते हैं। अगर हम HDF कर रहे हैं या CRRT कर रहे हैं तो उस टाइम हम क्या करेंगे कि प्री डाइल्यूशन करेंगे। हमारा जो प्री डाइल्यूशन रेट है उसको हम इंक्रीज कर देंगे। Air detector alarm ultrasonic based mechanism है ये। कॉज में यह है कि वाकई लाइन में कहीं ना एयर है। हमारा जो बबल ट्रैप है उसमें जब हम वेनस चैम्बर लगाते हैं तो उसमें हमने अगर ब्लड लेवल बहुत कम रखा हुआ होता है तब भी अलार्म आता है ये। या तो फिर हमारी आर्टेरियल लाइन कहीं से डिस्कनेक्ट हो गई है जिसके थ्रू एयर की एंट्री हो जाती है तब भी ये अलार्म आता है। या तो हमने प्राइमिंग ही सही से नहीं की है, इनएडिक्वेट प्राइमिंग, फिर भी ये अलार्म आता है। मैनेजमेंट में ये देख लेंगे कि भाई ऐसा तो नहीं है कि एयर डिटेक्टर हमारा कहीं से डिटैच है, अगर वो डिटैच है तो उसको हम सही से अटैच कर देंगे उसको। अगर ब्लड में बबल्स दिख रहे हैं तो उसको हम एस्पिरेट कर लेंगे। और अगर हमारा जो बबल ट्रैप में जो हमने वेनस चैम्बर लगाया हुआ है उसमें अगर लेवल बहुत कम है तो उसको लेवल को हम बढ़ा लेंगे। ब्लड लीक डिटेक्टर, इसकी जो रेंज होती है वो 0.25 से 0.35 ml of blood per litre of dialysate होती है। कॉज में और मैनेजमेंट में इसका यही है कि या तो हमारा जो BLD है, ब्लड लीक डिटेक्टर जो हमारा है, वो अगर थोड़ा सा गंदा हो गया है तो उसकी वजह से भी ये अलार्म आता है, और या तो वाकई फिल्टर हमारा रप्चर्ड हो चुका है, लीक कर रहा है। उसके लिए बस यही करना है कि लाइन को हम क्लैम कर देंगे, अगर ब्लड रिटर्न करने लायक है तो उसको रिटर्न कर देंगे, वरना फिल्टर चेंज कर देंगे। कंडक्टिविटी अलार्म, नॉर्मल रेंज इसकी 12 से 16 मिली साइमेंस पर सेंटीमीटर होती है। कॉज और मैनेजमेंट, जनरली हमारा low conductivity अलार्म आता है जिसकी वजह ये होती है कि हमारा कंटेनर ही खाली हो गया है तो हम कंटेनर को रिप्लेस कर देंगे, या तो मिक्सिंग के दौरान हमने क्या किया होगा कि पानी ज़्यादा ले लिया होगा जिसकी वजह से भी हमारा सोल्यूशन ओवर डाइल्यूट हो गया, तब भी अलार्म आता है। उसके लिए नया हम मिक्सिंग मतलब नया मिक्स करेंगे पार्ट को और फिर उसको रिप्लेस कर देंगे।
high cunductivity में अगर हमने नॉर्मल वाटर से बना दिया है तब भी अलार्म आता है, या हमने मिक्सिंग ही ठीक से नहीं की है, पानी कम लिया था, फिर भी अलार्म आता है। Temperature alarm normal range 35 to 38 centigrade होती है। कॉज में यही है कि हमने मशीन को अगर हीट डिसइंफेक्शन दिया है तो फौरन बाद अलार्म ये लगभग कभी कभी आ ही जाता है ये, तो उसके लिए मशीन को फिर से रिंस में डाल सकते हैं, या हमारी वाटर सप्लाई का टेम्परेचर जो है उसका बहुत हाई है। हाई टेम्परेचर का नुकसान ये है कि अगर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हम हाई कर देते हैं तो हमारा हीमोलिसिस स्टार्ट हो जाता है।